All right and welcome to all. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class 6 geography का chapter number 3। Chapter number 3 है motions of the earth. इस पूरी वीडियो लेक्चर में NCERT class 6 chapter 3 में जो भी चीज़ मेंशन है वो हम डिटेल से focused UPSC prelims plus mains के बेसिस पे करेंगे। नाउ रोटेशन पढ़ेंगे, रिवॉल्यूशन क्या होता है, ऑर्बिटल प्लेन क्या होता है, अर्थ डे क्या होता है, ठीक है। समर सॉल्स्टाइस के बारे में हर बार क्वेश्चन आता है, leap year, winter solstice, equinox, ऐसे टर्म्स को हम इस पूरी वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे। नाउ chapter number 3 हम करने वाले हैं motions of the earth. उससे पहले NCERT class 6 में 8 चैप्टर हैं। ऑलरेडी हम 2 चैप्टर करवा चुके हैं, जिसने नहीं देखी पहले इन 2 चैप्टर को देखिए प्लेलिस्ट से, और फिर नंबर 3 में आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। आपको बहुत सिंपल सी चीज़ करनी है, टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करनी है, सर्च बॉक्स में आपको टाइप करना है स्मॉल लेटर में pankaj bohra। अगर आप इसको टाइप करेंगे तो आपको एक चैनल मिलेगा ऑलरेडी UPSC पीसीएस डिस्कशन। इसमें UPSC से रिलेटेड फ्री बुक आपको मिल जाती है, डेली के बेसिस पे द Hindu के फैक्ट मिल जाते हैं। नाउ आप हमारा पेड सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। उसको लेने के लिए बहुत सिंपल सी चीज़ करनी है, गिवन नंबर पर गूगल पे या phone pay कर सकते हैं। जो भी हम NCERT class 6 से 12th तक UPSC बेस्ड पे ये पूरे नोट्स हैं। अगर आपको pdf फॉर्म में चाहिए तो आप 299 रुपीज़ से ये नोट्स ले सकते हैं। आपको क्या मिलेगा, geography, economics, polity और history के ये नोट्स मिल जाएंगे। आपको फिर नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नाउ जो भी आप पेमेंट करेंगे दिए गए नंबर पे ही व्हाट्सएप को, जो कि पेमेंट की screenshot आप करेंगे, इसी नंबर पे व्हाट्सएप करेंगे। नाउ डेली के बेसिस पे द Hindu नोट्स पाने के लिए yearly subscription ले सकते हैं और मंथली सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं 99 का, और yearly subscription ले सकते हैं 499 का। नाउ डिस्कस कर लेते हैं chapter number 3। देखिए मोशन ऑफ द अर्थ, पूरा चैप्टर जो है अर्थ के बेसिस पे है, और इस मोशन को अगर हम समझेंगे तो आने वाले जो जीसी लियोंग है और आने वाले अपकमिंग, अ, जो क्लासेस हैं उनको अच्छे से समझ सकते हैं। नाउ अर्थ के दो टाइप के मोशन होते हैं, रोटेशन और रिवॉल्यूशन। अगर हम मोशन समझ लें अर्थ के, उस बेसिस पर हम सोच सकते हैं कि कब विंटर आने वाला है, कब समर आने वाला है, उस बेसिस पर हम अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ लेंगे। नाउ रोटेशन और रिवॉल्यूशन। रोटेशन क्या होता है? Rotation is the movement of earth on its axis, और रिवॉल्यूशन क्या होता है? The movement of earth around the sun in a fixed path और ऑर्बिट इज कॉल्ड रिवॉल्यूशन। ठीक है, अब ये दो पार्ट को मैं विजुअली आपको दिखाऊंगा कि रोटेशन और रिवॉल्यूशन होता क्या है। नाउ अगर आप देखेंगे अर्थ के बेसिस पे, यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा, ठीक है, ये अर्थ है, ठीक है। अब देखिए मैं थोड़ा सा इसको अच्छे से आपको इसका ऑर्बिटल प्लेन दिखा देता हूँ, ये देखिए, ओके। नाउ अर्थ का यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, ये, ये वाली एक लाइन जो दिख रही है आपको, इस पर वो क्या करता है, सन के चारों ओर घूमता है, ठीक है। मैं इसको और जूम आउट करूंगा तो और आपको क्लियर दिख जाएगा। तो इसे रिवॉल्यूशन कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? रिवॉल्यूशन कहते हैं, जिसमें अर्थ क्या करता है, चारों ओर सन के चक्कर लगाता है, उसे रिवॉल्यूशन कहते हैं। अब ये तो समझ गए अर्थ सन के चारों ओर चक्कर लगाता है, इसे कहते हैं रिवॉल्यूशन, ठीक है। और इस पाथ को देखिए जिस पर ये चल रहा है, ये लाइन जिस जो दिख रही है आपको, जो ये लाइन देखने को मिल रही है, इस लाइन को हम क्या कहते हैं, उसका ऑर्बिटल प्लेन, कि कहाँ पर से वो मूव कर रहा है। नाउ अर्थ का एक और रोटेशन होता है, वो भी अपनी एक्सिस में, वो भी किस में, अपनी एक्सिस में। तो ऐसे घूमता है ये अर्थ, अपनी एक्सिस में भी घूमते रहता है ये ऐसे चारों ओर, और अर्थ सन के अराउंड भी घूमते रहता है। तो उस दो टाइप के रेवोल्यूशन होते हैं, ठीक है। ये वाला जो घूम रहा है, ये जो मैं स्पिन करा रहा हूँ इसको, इस वे में जो अर्थ है वो मूव करता है। नाउ इसके साथ साथ वो सन के चारों ओर भी घूमता है। ओके, नाउ ये दो चीज़ें आप समझ चुके होंगे, अर्थ का चारों ओर का मूवमेंट और अपनी एक्सिस में घूमना, ये कहलाता है, ये टर्म कहलाते हैं। नाउ ऑर्बिटल प्लेन, उसके बाद एक और टर्म आता है ऑर्बिटल प्लेन। अब हमें पता है जो अर्थ की जो एक्सिस होती है वो वर्टिकल नहीं होती है, यानी कि ये अर्थ है तो उसका एक्सिस कुछ ये होता है, ठीक है, यानी कि ऐसे इस इमेजिनरी लाइन से अर्थ की एक्सेस गुजरती है, ना कि ऐसे वर्टिकल, ठीक है। तो ग्लोब आपने देखा होगा, तो उसके बेसिस पर हमने सेकंड चैप्टर बताया था कि अर्थ की एक्सेस क्या होती है, तो आपको रेफरेंस के लिए सेकंड चैप्टर अच्छे से समझना होगा। Now orbital plane, the axis of earth which is an imaginary line makes an angle of 60 degree with its orbital plane. बहुत सिंपल है। अब हमारा क्या होता है, ये देखो, अगर हम अर्थ को देखेंगे तो जो ये ऑर्बिटल प्लेन होता है हमारा, जिस ऑर्बिटल में, जिस ऑर्बिट में अर्थ हमारा मूव कर रहेगा इसमें, तो इसके बेसिस पर, ये वाली लाइन के बेसिस पर अर्थ की जो एक्सिस होती है कितना डिग्री बनाती है, 66 एंड हाफ डिग्री जो है प्लेन बनाती है। Now the plane formed by orbit is known an orbital plane. अब जो ये प्लेन बनेगा उसे ऑर्बिटल प्लेन कहेंगे। और इसके बेसिस पर क्या होता है, अर्थ हमारी सन से लाइट रिसीव करती है। आप सबको पता है ऑर्बिटल प्लेन के बेसिस पर जब अर्थ घूमेगा तो उसको कहाँ से लाइट आएगी, ये देखो, ये देखो सन से ही तो लाइट आएगी ना। अब कितना, कितनी लाइट आती है, कितना कहाँ पर लाइट आती है, वो हम अभी अच्छे से देखेंगे, ठीक है। अब धीरे धीरे हम एक अलग अलग डायमेंशन में हर एक पॉइंट में टच करने वाले हैं। जैसा पहले बोला, एक्स अर्थ की एक्सेस ऑर्बिटल प्लेन के 63 एंड हाफ डिग्री से बना रही है और उसे ऑर्बिटल प्लेन कहते हैं। और उसके बाद सन से अर्थ को जो है सनरेज रिसीव हो रही हैं। नाउ अब एक और चीज़ है, अर्थ का होता है स्पेरिकल शेप। इसको ज़्यादा अच्छे से समझेंगे तो अर्थ का जियोइड शेप होता है, बट जियोइड शेप का ही मतलब होता है स्पेरिकल शेप। तो सिंपल सी बात है, कभी भी किसी का स्पेरिकल शेप होगा, only half of its get light from the sun at a time. एक समय में उसके एक ही हिस्से में सूरज की किरण आएगी या सनरेज आएगी। Now the portion facing the sun experience day while the other half way sun experience night. बहुत सिंपल है, इसको मैं आपको इसके बेसिस पर दिखाना चाहूँगा। ये देखो, अभी मैं बहुत पास से इसको दिखाना चाह रहा हूँ आपको, ठीक है। देखो ये, ये देखिए डायरेक्ट है। अब इसको मैं और ज़्यादा जूम करूंगा तो आपको पूरा इजी दिखने, देखने को मिलेगा, ठीक है। अब देखो ये वाली लाइन आपको देखने को मिल रही है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा लाइट है और यहाँ पर डार्क है, ठीक है। तो ये वाला इसलिए ये वाला जो हिस्सा लाइट दिख रहा है क्योंकि ये डायरेक्ट सन यहाँ से आगे की रोशनी आ रही है। ये वाला जो पोर्शन है इसमें डे हो जाएगा और यहाँ वाला लास्ट वाला पोर्शन नाइट हो जाएगा। अभी आपको थोड़ा सा यहाँ पर और अच्छा दिमाग लगाना पड़ेगा कि देखो ये पूरा इस पॉइंट में यहाँ पर क्या होता है, एक्सिस कहाँ से है, यहाँ से है, तो एक्सिस के बेसिस पे नहीं होता ये कि जितना एक्सिस होगी उतना ही सन आएगा। जो सन होता है वो आधा पूरा कवर कर लेता है और उसी पॉइंट को सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन कहते हैं। नाउ आगे टर्म आने वाला है यही सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन। बहुत सिंपल है, सर्कल डिवाइड होता है डे और नाइट में। On the globe is called circle of illumination. जैसा अभी मैंने बोला कि एक पार्ट में पूरा सन है, एक पार्ट में ये डे है, एक पार्ट में नाइट है, तो इसी पॉइंट को सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन कहते हैं। और एक और चीज़ याद रखना, ये जो सर्कल की लाइन होती है वो एक्सेस से कोइंसाइड नहीं करेगी। यानी कि इसका मतलब क्या है, इसका मतलब बहुत ज़्यादा सिंपल है, समझने वाली बात है। जैसे ये अगर हम देखेंगे, देखो मैं अच्छे से आपको दिखा देता हूँ इसमें और, ठीक है, ये देखिए अब इसमें पूरा अच्छे से दिख रहा होगा आपको, ये देखिए अब यहाँ पर जो ये है, यहाँ पर तक सन की रेज आ रही हैं, इधर तक नहीं आ रही हैं, इधर से नहीं आ रही, इधर आ रही है। बट एक्सेस अगर मैं बोलूँगा तो ये देखिए ये एक्सेस यहाँ पर है, ऐसा नहीं कि एक्सेस बीच से आ रही है जहाँ तक सन है, तो ये दोनों जो लाइन है वो एक दूसरे से कोइंसाइड नहीं करती हैं। ये वाला फैक्ट भी आपको याद रखना है। अब अर्थ हमारा 24 घंटे लेता है to complete one rotation around its axis. Rotation का मतलब क्या होता है, एक उसमें पार्ट में जो अर्थ अपने ही एक्सिस में घूमती है, ये अर्थ क्या हो रही है, अपने एक्सिस में ये घूम रहा है, ठीक है, ये ऐसे ऐसे घूम रहा है, तो इसके बेसिस पे ये पूरा घूमने अपनी ही एक्सिस में कितना घंटा लेता है, 24 घंटे ले लेता है। ओके, नाउ जो नेक्स्ट फैक्ट है earth day. What is earth day? नाम से क्या लग रहा है, earth day. The period of rotation is known as earth day. जो पूरे 24 घंटे घूमता है उसे अर्थ डे कहते हैं। This is the daily motion of the earth. Earth का जो डेली मोशन होता है उसी को अर्थ डे कहते हैं, तो इस पर कंफ्यूज मत होना। बट अब यहाँ पर एक और क्वेश्चन आता है, what would happen if the earth did not rotate? क्या होगा जब अगर अर्थ रोटेट नहीं करेगी? उससे पहले मैं आपको इंश्योर कराना चाहता हूँ कि कोई भी ऐसा टॉपिक है हम मिस नहीं कर रहे हैं। अगर upsc के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो मैं आपको एक जो ओरिजिनल टेक्स्ट बुक होती है उसके बेसिस पे भी समझाऊंगा। ओके, नाउ ये है ओरिजिनल टेक्स्ट बुक की जो pdf है, motion of the earth chapter 3। हमने रोटेशन कर लिया, हमने रिवॉल्यूशन कर लिया, हमने ऑर्बिटल प्लेन कर लिया, सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन भी कर लिया है, ठीक है। इसके बेसिस पर और अच्छा समझाता हूँ मैं आपको। देखो ये सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन है और एक्सिस कहाँ से जा रही है ये देखो, ठीक है, तो ये सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन होता है। नाउ ऑर्बिटल प्लेन के बेसिस पे जो एक्सिस है उसका कितना, देखो बहुत सिंपल है, ये ऑर्बिटल प्लेन है, ये ऑर्बिटल प्लेन है जिसमें ये अर्थ पूरा घूमेगी और उसके बाद एक्सिस कहाँ से जा रही है, यहाँ से जा रही है, तो कितना हो रहा है देखो 66 एंड हाफ डिग्री, ठीक है। ये ऑर्बिटल प्लेन भी आपको याद रखना है। ओके, नाउ यहाँ तक हम कर लिया है और यहाँ तक हम कर चुके हैं पूरा, ठीक है। तो आई थिंक ये इंश्योर हो रहा होगा आपको कि कोई भी ऐसा चीज़ नहीं है जो हम upsc, बहुत सारे आपको लेक्चर देखने को मिलते हैं, कुछ ना कुछ वो लोग छोड़ देते हैं। तो हम पूरे अपने वीडियो सीरीज में यही आपको है कि सबसे पहले कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी देते हैं। दूसरा ये है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्या करते हैं चीज़ों को इस पर, ठीक है, इस पर ये समझाने की कोशिश करते हैं कि कोई भी चीज़ मिस ना हो, ठीक है। बाकी आप यहाँ तक देख चुके हैं तो वीडियो लाइक नहीं किए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Now what would happen if the earth did not rotate? अगर क्या होगा अगर अर्थ घूमेगा नहीं तो, रोटेट नहीं करेगा अपने एक्सिस में, तो क्या होगा? सिंपल सी बात है, the portion of earth facing the sun would always experience day, thus bringing continuous warm to the region. Simple सी बात है, एक तो बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएगा एक, और बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाएगा, सो लाइफ यहाँ पर पॉसिबल नहीं होती। देखो बहुत सिंपल सी चीज़ यहाँ पर ये कही जा रही है, क्या होता अगर अर्थ सिर्फ अपने ही, ये देखिए अर्थ सिर्फ अपने ही उसमें रोटेट रिवॉल्यूशन करता, ठीक है, अर्थ रिवॉल्यूशन तो करता पर रोटेट नहीं करता। देखो क्या होता, ये डायरेक्ट अपने घूमते रहता और अपने इसमें ये नहीं घूमता, तो इसका एक ही पोर्शन अर्थ का क्या होता, एक ही पोर्शन में लाइट आती, ठीक है, एक ही पोर्शन में अर्थ की लाइट देखने को मिलती, ठीक है, इसी पोर्शन में, ये सामने वाली पोर्शन में, क्योंकि रोटेट नहीं करता तो ये ऐसे ही घूमते रहता, रिवॉल्यूशन करता, बट ये अपनी एक्सिस में रोटेट नहीं करता, तो यहाँ पर अभी अर्थ में लाइफ पॉसिबल नहीं हो पाती। ओके, नाउ इतना कॉन्सेप्ट हम समझ चुके हैं। नाउ है रिवॉल्यूशन। रिवॉल्यूशन तो पता ही है आपको, अर्थ का सेकंड मोशन जिसमें कि वो सन के चारों ओर घूमता है उसे रिवॉल्यूशन कहते हैं। अब ये कितना समय लेता है, एक पूरा चक्कर काटने में अर्थ लेता है 365 और वन बाई फोर्थ डेज लेता है, यानी कि एक दिन का चौथाई हिस्सा तक ले लेता है। बट हम क्या करते हैं, अपनी एक्यूरेसी के लिए, अपनी कन्वीनियंस के लिए वन बाई फोर्थ जो एक चौथाई दिन होता है उसको हटा देते हैं। अब उस दिन को भी तो हटाएंगे तो कहीं ना कहीं तो जोड़ना पड़ेगा, सिंपल सी बात है। तो इसलिए हम एक साल इक्वल टू 365 दिन मानते हैं, यानी कि जो सन होता है, जो अर्थ होता है अपनी, ये देखिए जो अर्थ है, अर्थ है अपने पूरे इस यहाँ से यहाँ पूरे सन के चक्कर काटने में यहाँ तक कितना साल ले लेता है, एक साल ले लेता है। एक साल मतलब होता है 365 दिन। बट ये एक्चुअल में एक सौ पैंसठ, तीन सौ पैंसठ नहीं देता है, इवन एक चौथाई हिस्सा एक दिन का फिर से ले लेता है, ठीक है, फिर से ले लेता है। बट कन्वीनियंस के लिए हम क्या करते हैं, उस वन बाई फोर्थ हिस्से को नहीं लेते हैं। नाउ इस फोर्थ वन बाई फोर्थ हिस्से को 4 साल में ऐड कर लेते हैं, तभी तो होता ना, कभी फरवरी 28 जाता है, कभी 29 जाता है। जिस चौथे साल में 29 जाएगा तो समझ लो क्या होता है, one by fourth, one by fourth, one by fourth करके वो डे हमने जो है ऐड कर लिए उन 4 सालों के, और वो डे किसी साल 365 दिन का होता है, और हम क्या कर देते हैं, उसी को लीप ईयर बोल देते हैं, ठीक है, उसको क्या बोल देते हैं, लीप ईयर बोल देते हैं अपनी कन्वीनियंस के लिए। ओके, नाउ लीप ईयर का कॉन्सेप्ट फिर से आ गया।
Six hour saved every year, एक साल में हम छः घंटे सेव करते हैं, तो वैसे ही छः प्लस छः प्लस छः प्लस छः, चार बार करेंगे ना वन बाई फोर्थ तभी तो होगा, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा चौबीस घंटे। ओके नाउ छः एक साल में हम कितने सेव कर रहे हैं फिर छः घंटे, क्योंकि तीन सौ पैंसठ और वन बाई फोर्थ, एक दिन का वन बाई फोर्थ हिस्सा हर साल में जो है अर्थ लेता है पूरा एक रिवॉल्यूशन लेने में। नाउ जो सरप्लस दिन होता है उसको फरवरी में ऐड कर लिया जाता है, तभी तो हर एक चौथे साल में फरवरी अट्ठाईस दिन की नहीं होती, फरवरी होती है उनतीस दिन की, और ऐसा साल तीन सौ छियासठ दिन का होता है और उसी साल को हम लीप ईयर कहते हैं। ओके, तो इतना तक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो चुका है। नाउ एक बहुत अच्छी चीज़ यहाँ पर क्या है, अर्थ क्या हो रहा है, is going around the sun, earth sun के चारों ओर मूव कर रहा है, बट किस पार्ट में मूव करेगा, वो पार्ट में एलिप्टिकल ऑर्बिटल। एलिप्टिकल ऑर्बिटल क्या होता है, अंडाकार ऑर्बिटल। कोई ऐसा नहीं होता कि जनरली अर्थ एक स्पेरिकल शेप में घूमता है। अगर यहाँ पर ऑर्बिट आप देखोगे तो ये कोई गोल ऑर्बिट नहीं देखने को मिलेगी, ठीक है। ये देखो, ये ज़्यादा से ज़्यादा एलिप्टिकल होते जा रही है, एलिप्टिकल होते जा रही है, तो अंडाकार जिसे होता है जनरली ऐसे पाथ में जो है अर्थ या दूसरे प्लेनेट मूव करते हैं सन के around. Now earth is inclined in the same direction. Earth हमेशा एक ही डायरेक्शन में इंक्लाइन होती है, और इसका मतलब ये मत समझना कि रोटेट नहीं कर रही है या रिवॉल्व नहीं कर रही है, एक ही साइड में इंक्लाइन करती है। इसका मतलब क्या होता है, देखो मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे तो अर्थ जो होती है मूव करते रहती है, और यही, ठीक है, ऐसा नहीं होता कि ये ऐसे ऐसे भी मूव करती है, ऊपर नीचे मूव नहीं करती, एक ही साइड में इंक्लाइन होती है। ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है। इसी उसमें जाएंगी और इसी उसमें रोटेट करेगी और अपने भी एक्सिस में कर रही है रोटेशन और रिवॉल्यूशन भी कर रही है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें छोटी छोटी आपको याद होनी चाहिए। अब बहुत सिंपल है, a year is usually divided into summer, winter, spring and autumn season. हमारा एक साल, अगर एक साल आप पूरा देखोगे जनवरी से लेकर दिसंबर तक, उस पर कभी-कभी आपको गर्मी देखने को मिलेगी। अब हम सब इंडिया में हैं तो उसके अकॉर्डिंग हम ये चीज़ें बात कर रहे हैं। नाउ यूएसए में वो अलग हो सकता है क्योंकि उसके बेसिस पे अलग लाइट एक्सपीरियंस करेगा, अलग उस पर वो इंडल्ज रहेगा, नाउ इंक्लाइंड रहेगा। नाउ हमारे एक साल में चार चीज़ें होती हैं, समर, विंटर, स्प्रिंग और ऑटोमन। सीजन हमारे चेंज होते हैं due to the position of earth around the sun. अब अर्थ सन के अराउंड किस तरह से पोजीशन लेते रहता है उसके बेसिस पर, बहुत सिंपल सी चीज़ मैं यहाँ पर कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, और इसी चीज़ को यूपीएससी प्रीलिम्स इसी लाइन को क्या है कॉम्प्लेक्स बना के आपसे पूछती है। होता क्वेश्चन वही है, कॉम्प्लेक्स आपको बनाया जाता है। सीजन चेंज होते रहते हैं किस बेसिस पर कि अर्थ अपना पोजीशन चेंज करता है सन के अराउंड। अब पोजीशन चेंज करने का मतलब क्या है, कमेंट बॉक्स में बताओ। पोजीशन चेंज का करने का मतलब रोटेशन होगा या रिवॉल्यूशन होगा? तो पोजीशन चेंज करने का मतलब क्या होगा, सिंपल सी बात है, रिवॉल्यूशन होगा। तो इसके बेसिस पर हम कह सकते हैं कि रिवॉल्यूशन एक वन ऑफ द रिवॉल्यूशन एक one of the major factor है सीजन चेंज होने का। तो आज मैं इस चैप्टर में बता रहा हूँ, अगला seventh eighth ninth tenth chapter आएंगे तो यहीं पर चीज़ें आएंगी, और क्लास इलेवंथ की geography तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। ठीक है, नाउ सबसे पहला टर्म है समर सॉल्स्टाइस, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टर्म है, इसको अच्छे से समझेंगे। सबसे पहले समर सॉल्स्टाइस का मतलब क्या होता है, Northern hemisphere is tilted towards the sun. बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर होता है, इसको हमने चैप्टर टू में पढ़ा था, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर क्या है, क्या होता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, यही इक्वेटर के ऊपर वाला स्फीयर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर होता है। अब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर होगा तो ऊपर होता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर 23 by 23 and half north degree. ठीक है, तो सनरेज क्या होती है, डायरेक्टली ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में गिरती है, उसके वजह से नॉर्दर्न हेमिस्फीयर वाले हिस्से को ज़्यादा हीट मिल जाती है। ठीक है, और वैसे ही areas near the pole receives less heat as rays of sun are slanting, ये तो हमें पता ही है। तो एक्चुअल में समर सॉल्स्टाइस होता क्या है, बहुत सिंपल सी चीज़ है। The north pole is inclined towards the sun and the places beyond the Arctic Circle experience continuous daylight for the about six months. अब देखो क्या है। नाउ इस पूरे को हम इस NCERT के फिगर से समझाना चाहेंगे। ठीक है, ये आपको देखने को मिल रहा है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, ये समर सॉल्स्टाइस है, याद रखो। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या होता है, इसमें ज़्यादा देखो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर ज़्यादा टिल्ट है सन के अराउंड। ठीक है, यहाँ पर देखो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर ज़्यादा अराउंड नहीं है, देखो एक्सिस के या नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये ब्लैक आया हुआ है, यहाँ पर ज़्यादा टिल्ट है, तो यहाँ पर ज़्यादा सन रीप जो सन रेज रिसीव होती हैं। और याद रखना इसी को, अगर इसी के अपोजिट देखें साउदर्न हेमिस्फीयर में, ये देखो ये ब्लैक देखने को मिल रहा है, डार्क देखने को मिल रहा है, तो वहीं पर जहाँ पर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में पूरा समर आया रहता है, वहीं इसी चीज़ को साउदर्न हेमिस्फीयर में सेम इन दिनों ही उसे विंटर सीजन कहेंगे या विंटर सॉल्स्टाइस होता है। नाउ बहुत सिंपल है, फिर वही चीज़ें मैंने बोला, पूरे छः महीने के लिए क्या होता है, जो नॉर्दर्न पोल होता है या नॉर्दर्न हेमिस्फीयर होता है, इक्वेटर के ऊपर वाला हिस्सा, वो ज़्यादा सन रेज रिसीव करता है। ठीक है, क्योंकि वो टिल्ट रहता है उसके अलोंग। नाउ एक डेट भी याद रखनी है, ट्वेंटी फर्स्ट जून। इस दिन क्या होता है, सबसे लंबा दिन होता है। लंबा दिन इसलिए होता है क्योंकि आपका इस दिन बहुत ज़्यादा हीट क्या होती है, रिसीव रहती है पूरे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। जैसा मैंने बोला ना, हर एक एल्टीट्यूड में, हर एक लैटिट्यूड में जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन होते हैं, उस पर उसे टॉरिड जोन बोलते हैं, क्योंकि एक ना एक दिन वहाँ पर हर एक लैटिट्यूड में ओवर द लैटिट्यूड ओवरहेड क्या होता है, सन आए रहता है। तो वही दिन है 21 जून। आपको ये याद रखना है ट्वेंटी फर्स्ट जून को सबसे ज़्यादा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लगातार सन की रेज आती रहती है और इस दिन सबसे लंबा दिन होता है। सबसे लंबा दिन क्यों होता है? क्योंकि लगातार सन रेज है और लंबे समय तक है, तो दिन लंबा होगा तो सिंपल सी बात है रात तो छोटी होगी। होता तो चौबीस घंटे का है, ऐसा नहीं ना कि दिन पूरा अगर सोलह घंटे का हो रहा है तो रात भी सोलह घंटे की होगी, नहीं, दिन अगर बीस घंटे का होता है तो रात चार घंटे की होगी, यानी कि दिन में ज़्यादा जो सनरेज है वो रिसीव हो रही है। नाउ अगर सेम दिन में साउदर्न हेमिस्फीयर में देखें तो वही जो चल रहा होगा वो विंटर सीजन चल रहा होगा, क्योंकि वहाँ पर सिंपल सी बात है सनरेज है नहीं, तो नाइट्स वहाँ पर बहुत ज़्यादा बड़ी हैं, यहाँ पर तो दिन बड़ा है, पर साउदर्न हेमिस्फीयर में समर सॉल्स्टाइस में, और इस पोजीशन की सन को क्या कहते हैं, समर सॉल्स्टाइस कहते हैं। ओके, तो फर्दर कॉन्सेप्ट के लिए अगर समर सॉल्स्टाइस कब आएगा, ट्वेंटी फर्स्ट जून में, तो समर सॉल्स्टाइस है तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या होता है, समर होगा, और साउदर्न हेमिस्फीयर में विंटर होगा। ये कॉन्सेप्ट इतना याद कर लो, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स मत बनाओ। वैसे ही बाईस दिसंबर, जब दिसंबर आने लग जाता है तब हमारा जो साउदर्न हेमिस्फीयर है, अब ये सब चीज़ें क्यों हो रही है, क्योंकि सन क्या कर रहा है, रिवॉल्व कर रहा है। रिवॉल्व करेगा तो सिंपल सी बात है उसकी position along the sun, around the sun वो चेंज होती रहेंगी। विंटर सॉल्स्टाइस में बहुत सिंपल है, विंटर सॉल्स्टाइस में जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का हिस्सा है वो ठंडा आएगा। देखिए बहुत सिंपल सा ट्रिक है, समर सॉल्स्टाइस में नॉर्दर्न हेमिस्फीयर समर रहेगा और विंटर सॉल्स्टाइस में नॉर्दर्न हेमिस्फीयर ठंडा रहेगा। नाम से बहुत सिंपल सा लग रहा है, ठीक है। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के बेसिस पर सोचो और जो उसका अपोजिट हेमिस्फीयर होगा वहां पर हमेशा रिवर्स रहेगी सिचुएशन। ओके, अब ऐसा क्यों होता है, क्योंकि साउदर्न हेमिस्फीयर ज़्यादा टिल्ट है। देखो सन की ओर, अगर यहाँ पर देखोगे विंटर में यहाँ पर डार्क चीज़ें हैं, देखो ये पूरा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर यहाँ पर डार्क है, बट यहाँ पर देखो साउदर्न हेमिस्फीयर पूरा आया हुआ है। ओके, एक्सिस के बेसिस पे भी। तो इस दिन बाईस दिसंबर क्या होता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या होता है, विंटर रहता है, और सेम चीज साउदर्न में क्या होगा, समर रहेगा। ओके, तो इसी चीज़ को नोट्स के बेसिस पे भी जो NCERT के नोट्स हैं आप इसको ले सकते हो टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, सिक्स टू ट्वेल्थ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आपका प्रीलिम्स आने वाला है, और अगर आप दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो तीन महीने आपने वेस्ट मत करना नोट्स बनाते हुए, आपके पास प्रिपेयर्ड है, इससे ज़्यादा आप नहीं लिख सकते हो इसमें, बहुत ज़्यादा मिनिमाइज करके यहाँ पर हमने नोट्स बनाए हुए हैं ना। विंटर सॉल्स्टाइस बाईस दिसंबर Tropic of Capricorn receive the direct rays of the sun at the south pole tilts towards. जैसा मैंने बोला विंटर जो सॉल्स्टाइस में साउदर्न हेमिस्फीयर में ज़्यादा होता है, वो सन के अलोंग जो जाता है टिल्ट रहता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में डायरेक्ट सन की रेज आती हैं, ठीक है। तो सन ज़्यादा पोर्शन जो साउदर्न हेमिस्फीयर का है वो लाइट रिसीव करेगा। फिर सिंपल सी बात है, तो साउदर्न हेमिस्फीयर में लंबे दिन होंगे, रातें छोटी होंगी। वैसे ही नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो होते हैं दिन जो होंगे वो छोटे होंगे, रात जो होंगी बड़ी होंगी, ठीक है। तो जैसा रिवर्स होगा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, और इसी पोजीशन को विंटर सॉल्स्टाइस कहते हैं। ओके, नाउ लास्ट हम पढ़ते हैं इक्विनॉक्स, फिर हम इस चैप्टर को ख़त्म करते हैं। अब देखो ये सब चीज़ें तो हमने देखी थी, अब देखो इक्विनॉक्स में आपको देखने को क्या मिलता है। इक्विनॉक्स में जब सन की रेज आएंगी, ये देखो पूरे उस पर आती है, ठीक है, इक्विनॉक्स में पूरे उसमें आती है, ऐसा नहीं कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ज़्यादा आ रही है या साउदर्न हेमिस्फीयर में ज़्यादा आती है। तो इक्विनॉक्स की डेट भी याद रख लेनी है। ट्वेंटी फर्स्ट मार्च और सितंबर twenty three direct rays of the sun fall on the equator. अब इक्विनॉक्स क्या है, तो इसमें हमारा इक्वेटर का कॉन्सेप्ट है। अब इसमें जैसा हमने कहा था विंटर सॉल्स्टाइस या समर सॉल्स्टाइस में तो ऐसा हो रहा था, या तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर ज़्यादा सन की ओर टिल्ट हो रहा था विंटर सॉल्स्टाइस में, या साउदर्न हेमिस्फीयर ज़्यादा टिल्ट हो रहा था। अब यहाँ पर इक्विनॉक्स में कोई ज़्यादा टिल्ट नहीं हो रहा है, सेम है। यहाँ पर क्या होता है, डायरेक्ट इक्वेटर के पास रेज पड़ती हैं। अब यहाँ पर दो डेट याद रखनी है, ट्वेंटी फर्स्ट मार्च और ट्वेंटी थ्री सितंबर। अब ट्वेंटी थर्ड सितंबर को क्या होता है, ऑटोमन सीजन होगा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और स्प्रिंग सीजन होगा साउदर्न हेमिस्फीयर में। बहुत सिंपल सी चीज़ है, ठीक है। तो इस चीज़ को एज इट इज़ जो है मेमोराइज कर लेना है, ठीक है। ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को क्या हो रहा है, ऑटोमन हो रहा है, और ट्वेंटी थर्ड मार्च को, जो सितंबर को स्प्रिंग सीजन होगा साउदर्न में। और वहीं पर इसी में बहुत सिंपल है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा स्प्रिंग और साउदर्न हेमिस्फीयर में ऑटोमन। वहीं पर यहाँ पर रिवर्स होगा, नॉर्दर्न में ऑटोमन होगा तो यहाँ पर स्प्रिंग सीजन होगा, ठीक है। तो ऑटोमन और स्प्रिंग सीजन के बेसिस पर आप क्या समझ सकते हो, ऑटोमन और स्प्रिंग सीजन से हम ये समझते हैं कि अलग-अलग सीजन में अलग-अलग फसलें, किसानों के रिस्पेक्टिव में अगर बात करूँ इनडायरेक्टली तो अलग-अलग फसलें स्प्रिंग सीजन और ऑटोमन सीजन में उगाई जाती हैं। ना वो आपको बताना है स्प्रिंग सीजन में कौन सी फसलें उगाई जाती हैं, ऑटोमन सीजन में कौन सी फसलें उगाई जाती हैं, ठीक है। तो अब इसके बेसिस पे इक्विनॉक्स में क्या होता है, जैसे हम विंटर सॉल्स्टाइस और समर सॉल्स्टाइस में ये कह रहे थे कि समर सॉल्स्टाइस में नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लंबे दिन होते हैं, रातें छोटी होती हैं। समर विंटर सॉल्स्टाइस में जो साउदर्न हेमिस्फीयर वहाँ लंबे दिन होते हैं और, अ, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में छोटे दिन होते हैं। पर इक्विनॉक्स में क्या ऐसा होता है, नहीं, यहाँ पर क्या होता है, कोई भी पोल हिस्सा सन की ओर टिल्ट नहीं होता है, तो इक्वल डे और इक्वल नाइट होती है। ये कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर बारह घंटे का दिन है तो बारह घंटे की रात होगी ही होगी। नाउ ये वाला तो मैंने बता ही दिया, ट्वेंटी थर्ड सितंबर में ऑटोमन अगर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है तो स्प्रिंग साउदर्न हेमिस्फीयर में होता है, ठीक है। अब ऐसा क्यों हो रहा है, सिंपल सी बात है, या तो देखो यहाँ पर बहुत सिंपल है, इस पर क्या है, साउदर्न हेमिस्फीयर में डायरेक्ट इक्वेटर तक आएगी, इस पर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर तक आ रही है। तो एक जगह जहाँ पर भी याद रखो, जहाँ पर भी देखो एक और चीज़ बहुत सिंपल समझाता हूँ, ऑटोमन सीजन जनरली वो होगा जहाँ पर ज़्यादा हीट रिसीव होगी। अब यहाँ पर डायरेक्ट अगर आप यहाँ पर देख रहे होगे तो यहाँ पर देखो साउदर्न हेमिस्फीयर में ऑटोमन आ रहा है और यहाँ पर नॉर्दर्न जहाँ पर भी ये देखो जहाँ पर सन की रेज पड़ेंगी वो ऑटोमन सीजन होगा। अब आई थिंक इससे समझ चुके होगे आप, ठीक है। तो ऊपर होगा तो ट्वेंटी फर्स्ट मार्च, नीचे होगा तो ट्वेंटी थर्ड सितंबर, ओके। अब ये सब चीज़ें हमने देख ली, बट यहाँ से आता है upsc प्रीलिम्स का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर जो हर एक upsc प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा जाता है और इसी में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। देखो अगर कोई बोलेगा डे और नाइट, रात और दिन बदल रहा है तो वो किस वजह से बदल रहा है? क्या वो रिवॉल्यूशन के बेसिस पर बदल रहा है? देखो इनिशियल में NCERT class 6 के बेसिस में हम पढ़ेंगे तो वो रोटेशन के बेसिस पर बदलेगा, क्योंकि अपने रोटेशन मतलब अपनी एक्सिस है ना, तो रोटेशन अपनी एक्सिस मतलब कभी यहाँ पर दिन हो रहा है, कभी यहाँ पर रात हो रही है, और ये फिर से आ गया तो दिन रात ही हो गई। तो डेज और नाइट जो होता है याद रखना वो रोटेशन के बेसिस पर बदलता है। अगर मैं बोलूँगा विंटर, समर या इक्विनॉक्स कब हो रहा है, ये सीजन के बेसिस पे होता है, तो ये रिवॉल्यूशन के बेसिस पे। तो यहाँ से हमें दो कॉन्सेप्ट समझ में आए, डे और नाइट चेंज होता है रोटेशन के बेसिस पे, सीजन चेंज होते हैं रिवॉल्यूशन के बेसिस पे। तो respectively the days and night and change in the season because of the rotation and revolution of earth respectively. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है, ठीक है, अब इस पर कंफ्यूज मत होना। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू।